कभी कभी हमारा कोड रिपीटेटिव हो जाता है और जब कोड रिपीटेटिव हो जाता है तो हम लोगों को एक पर्टिकुलर कोड को एक Function में पैकेज करना पड़ता है। Functions JavaScript में बनाने का एक और फायदा ये होता है कि आप लोग आर्ग्यूमेंट्स पास करके एक पर्टिकुलर काम करवा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल कुछ स्टेटमेंट्स को प्रिंट करना, numbers को सम करना, numbers का एवरेज निकालना, और भी बहुत सारे Functions है जो कि बनाए जा सकते हैं JavaScript में। क्या होते हैं Function, क्या होता है सिंटेक्स, क्यों इस्तेमाल किया जाए, प्रैक्टिकल यूज केस को समझेंगे। इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना एंड नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैच ओपी लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. तो अब हम लोग JavaScript के अंदर Function को देखने वाले हैं कि क्या होता है। तो JavaScript के अंदर Function एक ब्लॉक ऑफ कोड को बार बार अगर हम लोग चाहते हैं कि यूज़ करें तो हम इस्तेमाल करते हैं। Let me explain कि क्या होता है। तो मैं यहाँ पर वीडियो नंबर 58 के नाम से एक फोल्डर बनाऊंगा और इसको मैं जल्दी से खोल लूँगा अपने वी एस कोड में और आप लोगों को डायरेक्टली एक Function बना के दिखाता हूँ यार, ठीक है। सीधा एक Function बनाकर दिखाता हूँ और मैं कहूँगा इंडेक्स डॉट जे एस। अब मान लो मैं आप लोगों से कहूँ कि यार आप प्रिंट करो hey Harry you are nice, ठीक है, मान लो ये करना है आपको। फिर इसके बाद आप लोगों को ये और लोगों के लिए भी करना है, या फिर एक काम करते हैं, hey Harry you are nice लिखा, फिर आपको लिखना है hey Harry you are good और hey Harry your T shirt is nice, ठीक है। फिर मैं लिखूंगा hey Harry your course is good too, ठीक है। तो ये मान लो मैंने लिखा, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, बेसिकली इसको मैं यहाँ पर रन करता हूँ, ठीक है। मैंने इसको रन किया तो आप लोग देखो यहाँ पर क्या होगा कि ये मेरा आउटपुट आ जाएगा कि भाई hey Harry you are nice, hey Harry you are good, ये सब आ गया, ठीक है। अब मान लो कि मुझे इसको चेंज करना है, ठीक है, और हैरी की जगह मुझे अब रोहन करना है, ठीक है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा कि इन सारे इंस्टेंसेस पर चेंज करना पड़ेगा चार जगह। अगर ये चार हज़ार जगह होता तो मुझे चार हज़ार बार चेंज करना पड़ता। तो मेरे लिए क्या होगा कन्वीनियंट कि मैं इसका एक Function बना लूँ, ठीक है, और यहाँ पर इस चीज़ को वेरिएबल कर दूँ ताकि अगर किसी और के लिए भी मुझे इसको रन करना पड़े ना तो मैं इसको रन कर सकूँ। तो Function को बनाने के लिए हम लोग Function कीवर्ड का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देखो एक स्निपेट आप लोगों को देखने को मिलेगा जो कि आपके Function का नाम लेगा और पैरामीटर्स लेगा। तो मैं अगर यहाँ पर इसका नाम लिख दूँ कि इस Function का नाम मान लो नाइस है और टैब दबाकर मैं पैराम्स की जगह पर लिख दूँ नेम, और मैं यहाँ पर कहूँ कि ये क्या करेगा कि सबसे पहले तो हे प्रिंट करेगा, फिर यहाँ पर जो भी नेम होगा वो प्रिंट करेगा। तो मैं यहाँ पर स्ट्रिंग बनाऊंगा और स्ट्रिंग को कॉन्कैटिनेट करूंगा, और स्ट्रिंग को JavaScript में आप लोग कॉन्कैटिनेट कुछ इस तरह से कर सकते हो। तो क्या होगा यहाँ पर हे आएगा, स्पेस आएगा, फिर जो भी नेम मैं दूंगा वो आएगा, और यहाँ पर you are nice आ जाएगा, या जो भी मैं दूंगा वो आ जाएगा, और ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। तो मैं बेसिकली क्या करूँगा कि जो चीज़ मैंने इस तरह से करी थी वो मैं अब इस तरह से करूँगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पर किया था यू आर नाइस, फिर हमने किया था यू आर गुड, और उसके बाद हमने किया था your T shirt is nice, और हम लोगों ने किया था क्या, your course is nice, your course is good too, ठीक है। उप्स, मैं कॉपी करूँगा इसको और यहाँ पर your course is good to भी यहाँ पर मैं डाल दूंगा। तो अब अगर नाम भी चेंज करना पड़ गया ना, तो मैं सिंपली क्या करूँगा, नाइस हैरी अगर यहाँ पर रन करूँगा तो मुझे हैरी के लिए सब चीज़ें देखने को मिलेंगी, और अगर मैं यहाँ पर नाइस रोहन करूँगा तो आप लोग देखो रोहन के लिए मुझे ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो मुझे बार-बार सारी लाइंस पे जाकर चेंज नहीं करना पड़ेगा। मैंने यहाँ पर एक ब्लॉक ऑफ कोड अपना, अ, बना लिया है जो कि सर्टेन पैरामीटर्स के हिसाब से रन करता है। तो I hope कि समझ में आ गया आप लोगों को Function को क्यों इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि हम नहीं चाहते कि हम लोग रिपीटेटिव हों, हम चाहेंगे कि बार-बार एक ही चीज़ को अगर हमें करना है तो हम एक Function के थ्रू करें। अब मान लो मुझे रोहन के लिए भी ये चीज़ करना है और मुझे ये चीज़ मान लो शिवम के लिए भी करना है, और जब मैं शिवम के लिए ये चीज़ करूँगा तो आप देखो hey Shivam you are nice, hey Shivam you are nice, दो बार मैंने कर दिया एक्चुअली इसको, और यू आर गुड, और इसके बाद ये जो सारी चीज़ें शिवम के लिए भी हो गई। तो कभी भी हमें एक Function को रीयूज़ करना है तो हम कर सकते हैं, प्लस हमें चेंज करना है Function में तो हम वो चेंज भी ला सकते हैं। तो इस तरह के Function को हम लोग बनाकर बेसिकली ब्लॉक ऑफ कोड को हम पैकेज कर रहे हैं एक पर्टिकुलर नाम के अंदर जो है नाइस। नाइस का मतलब कि जो भी नेम दिया जाए चार लाइन्स यहाँ पर प्रिंट करेगा। अब एक और बेसिक से Function की बात करते हैं जो कि बहुत सिंपल है, उसका नाम है सम, ठीक है, एस यू एम सम। और ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ए और बी दूंगा, और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि जो सम Function है वो कॉन्सोल लॉग कर देता है ए प्लस बी को, ठीक है, कॉन्सोल लॉग कर देता है ए प्लस बी को। और मुझे एक Function को कॉल करना पड़ेगा, इस तरह से नाइस रोहन लिखना पड़ेगा, वरना ये ऑटोमेटिकली रन नहीं होगा। ये भी मैं आप लोग को बता दूं। तो मैं यहाँ पर अगर सम वन टू लिखूंगा, मैं यहाँ पर लिखूँ सम या फिर थ्री फाइव लिखता हूँ तो एट मुझे यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो मैं रन करूँगा तो एट देखने को मिल गया, क्योंकि जब मैं कहता हूँ सम थ्री फाइव तो थ्री और फाइव यहाँ पर जाएगा, थ्री जाएगा ए में, फाइव जाएगा बी में, और जब मैं ए प्लस बी करता हूँ तो जो एट है वो प्रिंट हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। मैंने यहाँ पर जब Function सम लिखा और थ्री और फाइव दिया तो थ्री प्लस फाइव जो है एट यहाँ पर कॉन्सोल लॉग होकर प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। अब मान लो कि मैं यहाँ पर कॉन्सोल लॉग करना चाहता हूँ और मैं कहना चाहता हूँ the sum of these numbers is, और मैं यहाँ पर जो है सम लिखना चाहता हूँ, जो भी सम हो, ठीक है। और मान लो वो मैं रिजल्ट के अंदर डालना चाहता हूँ, तो अगर मैं कुछ इस तरह से कहूँ रिजल्ट इज इक्वल टू, तो रिजल्ट के अंदर फाइव और थ्री का सम नहीं आएगा, क्योंकि JavaScript प्रोग्राम को नहीं पता कि क्या वैल्यू डालनी है। तो वैल्यू को डालने के लिए हम रिटर्न कीवर्ड का इस्तेमाल करते हैं और हम कहते हैं ए प्लस बी। तो जब मैं लिखूंगा सम ए बी और यहाँ पर रिटर्न ए प्लस बी लिखूंगा तो जो ए प्लस बी की वैल्यू है वो यहाँ रिजल्ट में आ जाएगी। रिटर्न कीवर्ड से क्या होता है कि एक वैल्यू वापस दे दी जाती है, और जब हम सम थ्री फाइव को कॉल करेंगे तो थ्री जाएगा एज ए, फाइव जाएगा एज बी, और थ्री प्लस फाइव होता है हमारा एट, जो कि हमारा रिजल्ट में आ जाएगा। और अब मैं इस प्रोग्राम को रन करूंगा तो आपको the sum of these numbers is eight यहाँ पर देखने को मिलेगा, क्योंकि एट जो है वो आ चुका है रिजल्ट के अंदर। तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, I hope आपको समझ में आ गई होगी ये।
Function का प्रयोग इसीलिए किया जाता है। अब अगर मुझे इस चीज़ को बार बार करना है तो मैं बार बार कर सकता हूँ। मैं यहाँ पर आ, और भी कर सकता हूँ रिजल्ट वन रिजल्ट टू। मान लो मैं इसको कहना चाहता हूँ रिजल्ट वन, उप्स, मैं इसको कहना चाहता हूँ रिजल्ट वन, इसको मैं कहना चाहता हूँ रिजल्ट टू और इसको मैं कहना चाहता हूँ रिजल्ट थ्री, ठीक है। और मैं यहाँ पर ये जो numbers हैं इनको चेंज कर देता हूँ। मान लो मैं इसको फिफ्टी थर्टीन कर देता हूँ, ठीक है, result one result two result three, और मैं यहाँ पर सेम चीज़ करूँगा, यहाँ करूँगा वन, यहाँ करूँगा टू, यहाँ करूँगा रिजल्ट थ्री। और आप देखो कि सेम सम नाम के Function को इस्तेमाल करके मैंने और numbers को भी ऐड कर दिया। तो ये जो सम Function है वो रीयूजेबल है। तो Function का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? एक तो रीयूजेबिलिटी आ जाती है आपके कोड में, और उसी के साथ साथ आप कुछ आर्ग्यूमेंट्स को पास कर सकते हैं। आप यहाँ पर थ्री और फाइव को पास कर रहे हैं इस लाइन में, इस लाइन में सेवन और फाइव को पास कर रहे हैं, इस लाइन में थ्री और थर्टीन को पास कर रहे हैं, ठीक है। अब मान लो मैं चाहता हूँ कि एक सी नाम का पैरामीटर हो जो कि ऑप्शनल हो, तो मैं c is equal to three ऐसे लिख दूंगा कि यार जो सी होगा वो बाय डिफॉल्ट थ्री होगा, और मैं a plus b plus c को जो है रिटर्न करना चाहता हूँ। तो मैंने लिखा यहाँ पर a plus b plus c, मैं राइट क्लिक करके फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर लूँगा ताकि ये अच्छा दिखे। इसको मैं जैसे ही रन करूँगा आप देखो sum of these numbers is eleven आया, फिर फिफ्टीन आया, फिर नाइनटीन आया, ठीक है। तो पाँच और तीन जो है वो होता है आठ, और आठ में ये जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वो जोड़ दी गई, आठ और तीन होता है ग्यारह, और सात और पाँच हमारा क्या होता है बारह होता है, और बारह में तीन पंद्रह, फिर इसके बाद तेरह और तीन होता है सोलह, और सोलह में जब तीन जोड़ा जाएगा तो उन्नीस आ जाएगा। तो ये जो तीन है सी की डिफ़ॉल्ट वैल्यू है, इसे कहते हैं डिफ़ॉल्ट पैरामीटर। एक Function को जो है डिफ़ॉल्ट वैल्यू उसकी होती है आर्ग्यूमेंट की, और c is equal to three जब हम करेंगे तो c की जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वो थ्री हो जाएगी। अब अगर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर एक स्पेशल वैल्यू पास हो c की, थ्री की जगह वन पास हो, यानी कि thirteen plus three sixteen plus one seventeen print हो, तो यहाँ पर हम क्योंकि c को पास कर रहे हैं जो कि ऑप्शनल था, तो रिजल्ट थ्री में आपको सेवनटीन देखने को मिल रहा है, जैसे कि आप अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर देख ही सकते हो, ठीक है। तो ये होता है हमारा Function. Function कीवर्ड से इस तरह से बनाते हैं, इसको हम जितनी बार मन मर्जी कॉल करें, नाइस और जो भी नेम है एज अ स्ट्रिंग हम इसको देंगे तो ये ब्लॉक ऑफ कोड एग्जीक्यूट हो जाएगा, और ऐसा हम जहाँ पर करेंगे और जितनी बार करेंगे उतनी बार होगा। उसी के साथ साथ हम इसमें से रिटर्न वैल्यू भी निकाल सकते हैं। जैसे कि मैं अगर कुछ इस तरह से लिखता हूँ कि sum is equal to A B C और सी की डिफ़ॉल्ट वैल्यू मैंने थ्री दे दी, ए और बी को पास कराया जाएगा, ये कंपलसरी है, आपको देना ही पड़ेगा। आप ऐसा नहीं कर सकते कि सम थ्री कर दिया सिर्फ आपने, क्योंकि अगर आप ऐसा कुछ करते भी हो ना और इसको रन करते हो प्रोग्राम को, तो आपको एरर देखने को मिलेगा और नैन देखने को मिलेगा। नैन का मतलब not a number. क्यों इसने नैन किया? क्योंकि आपने बी को जो है वो पास किया ही नहीं, तो जो रिटर्न वैल्यू आई वो नंबर नहीं आई। अगर मैं यहाँ पर आप लोगों को कॉन्सोल डॉट लॉग करके दिखाऊं और मैं कहूँ ए बी और सी तीनों को लॉक करो, तो जो बी की वैल्यू वो अनडिफाइंड होगी। आपको मैं दिखाता हूँ, तो ये देखो अनडिफाइंड है बी की वैल्यू यहाँ पर। जब थ्री पास हुआ और फिर जब बी की बारी आई तो यहाँ पर अनडिफाइंड पास हो गया, और अनडिफाइंड प्लस कोई भी नंबर आप करते हैं तो JavaScript उसमें नैन रिटर्न करता है, और नैन का मतलब होता है नॉट अ नंबर। तो नॉट अ नंबर जो है आप लोगों को देखने को मिल रहा है क्योंकि आपने आर्ग्यूमेंट सही से पास नहीं किए। तो अगर मैं यहाँ पर थ्री कॉमा कोई भी नंबर लिखता हूँ, जैसे टू लिखता हूँ, तो तीन दो पाँच और तीन आठ जो है वो आ जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर पाँच और तीन जो है वो आठ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, और पंद्रह और सत्रह जो है यहाँ पर इसका और इसका जो रिजल्ट है वो प्रिंट हो रहा है क्योंकि हम करा रहे हैं। और इस सम नाम के Function को हम कितनी बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं अपने इस कोड में, ठीक है, अपने इस प्रोग्राम में। तो that was about functions in JavaScript. अब मैं आप लोगों को Arrow Function के बारे में बताता हूँ, और मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आप एक इस तरह से वेरिएबल के अंदर डाल सकते हो Function को, और आप इस तरह से एक सिंटेक्स का इस्तेमाल कर सकते हो जिसको Arrow Function कहते हैं। और यहाँ पर आप कह सकते हो कि a console dot log I am an arrow function, ठीक है, आपने इस तरह से लिख दिया। और यहाँ पर आपने लिख दिया 45, और मान लो मैं यहाँ पर जो है 45 नहीं, मैं यहाँ पर ए लिखूंगा या फिर मैं एक्स लिख देता हूँ, यहाँ पर ए भी लिख सकता हूँ वैसे मैं, मेरी मर्जी, और मैं यहाँ पर एक्स लिखूंगा तो एक्स यहाँ पर पास होगा। तो अगर मैं यहाँ पर इसको फंक वन थर्टी फोर करके जो है मैं इसको रन करूँ और इसको मैं रन करूँ लेट से सिक्सटी सिक्स करके और मैं 84 करके करूँ और मैं इसको रन करूँ, तो आप देखो 34 I am an arrow function 34, फिर 66, फिर 84 ये आ गया। तो ये जो Function है ना इसको रीयूज़ किया जा सकता है और इसे कहते हैं Arrow Function. ये एक कन्वीनियंट सिंटेक्स है और काफ़ी इजीली आप एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर सकते हो एक Function को। तो फंक वन एक वेरिएबल भी है जो कि एक Function है, ठीक है, तो वेरिएबल भी बना सकते हो आप लोग इस तरह से। तो ऐसा करने का फ़ायदा क्या होता है कि आप Function को इंटर्न पास करा सकते हो एक दूसरे Function में, ठीक है। तो ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स मैंने बोल दिया, अगर आप लोग बिगिनर हो तो आपको थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लगेगा ये, बट दैट्स द फैक्ट. तो आप लोगों ने अगर JavaScript के नोट्स डाउनलोड नहीं करे हैं तो आप लोग यहाँ पर जाएं CodeWithHarry dot com slash notes पर और JavaScript के नोट्स की कॉपी को यार ज़रूर ग्रैब कर लें अपनी, क्योंकि यहाँ पर मैंने ना बड़ा आपको टर्मिनोलॉजी वगैरह सही से बताई हुई है। जैसे कि आप देखो यहाँ पर ये Function विद पैरामीटर है, ये पैरामीटर जो है यहाँ पर लोकल वेरिएबल के तौर पर बिहेव कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखो Function का इन्वोकेशन किया जा रहा है और Function इन्वोकेशन एक तरीका होता है जिससे कि आप लोग इस्तेमाल करते हैं Function को। तो बेसिकली जो हमने Function की कॉल्स डाली थी वो Function इन्वोकेशन कहलाता है। आप कॉलिंग द Function भी बोल सकते हो उसको, आप कह सकते हो Function को मैंने इन्वोक किया, बात बराबर है, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने रिटर्न वैल्यू के बारे में आप लोगों को बताया और मैंने यहाँ पर आपको Arrow Function के सिंटेक्स के बारे में बताया जो कि एक फैंसी सिंटेक्स है, और उसी के साथ साथ इस सिंटेक्स की सहायता से आप एक वेरिएबल के अंदर कैद कर सकते हो Function को। तो अगर आप लोग एक वेरिएबल के अंदर कैद करना चाहते हो Function को तो बहुत ईजिली आप लोग Arrow Function की सहायता से कर सकते हो। आई होप कि ये videos आप लोगों के लिए हेल्पफुल है और आप लोगों ने Sigma Web Development Express की Playlist को एक्सेस कर लिया है। अगर नहीं किया तो जाकर बुकमार्क करें और सेव करें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.